परिचय सभी द्रव्वे आधार भूत तत्वों से बनते हैं, जिनको रासाइनिक एवं भातिक गुणों के हिसाब से अलग नहीं किया जा सकता। तत्व में एक तरह का परमाणू नहींत होता है। उधारण के लिए कारबन परमाणूं के साथ मिलकर हीरा और ग्रेफाइड भी बनाता है। विशुद्ध 24 कैरेट सोना सिर्फ एक तरह का परमाणू होता है, सोन परमाणूं यानि गोल्ड एटम्स। अनू योगिक होते हैं, जिसमें तत्व एक निश्चित तय अनुपात में होते हैं। उधारणार्थ, पानी, गुरुकोज, एटीपी। उद्देश्शे। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। रासाइनिक संयोजन के नियम जैसे द्रवेमान, संदक्षन का नियम और स्थिर अनुपात का नियम जानना। डाल्टन के परमाणूं सिध्धान्त की चर्जा करना। परमाणूं, अडूंग और मोल के बारे में जानना। रासाइनिक संयोजन का नियम रसाइन विग्यान पदार्थ और उसमें होने वाले बदलावों पर आधारित है। इनको ही रसाइनिक संयोजन के नियम से जानते हैं। ये नियम हैं द्रव्यमान संदक्षण का नियम और थिर अनुपात का नियम अथवा निश्चित अनुपात का नियम। द्रव्यमान संदक्षण का नियम इस नियम के अनुसार पदार्थ का रसाइनिक और सामाने भौतिक बदलावों से ना तो निर्मान किया जा सकता है ना ही उसे नश्ट किया जा सकता है। उधारन के लिए जिंक सल्फर अनुओं से प्रतिक्रिया करके ZNS यानी Zinc Sulfide बनाता है। स्थिर अनुपात का नियम स्थिर अनुपात के नियम को निश्चित अनुपात के नियम के नाम से भी जानते हैं। इस नियम को प्राउस्ट ने इस तरह पेश किया। रासाइनिक योगिकों में तत्वों का अनुपात द्रवेमान के द्वारा सदैव स्थिर होता है। योगिक जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रवेमानों का अनुपात सदैव एक आठ अनुपात है। चाहे जल का स्रोत कोई भी हो। इसी प्रकार यदि 9 ग्राम जल का अबघटन करें तो सदैव 1 ग्राम हाइडोजन और 8 ग्राम आक्सीजन प्राप्थ होगी। डाल्टन का पर्माणू सिध्धान्थ डाल्टन के पर्माणू सिध्धान्थ ने द्रवेमान के संरक्षन के नियम और निश्चित अनुपात के नियम की व्याख्या की। इस सिध्धान्थ की विवेचना इस प्रकार कर सकते हैं। सभी द्रवे पर्माड़ों से निर्मित होते हैं, पर्माड़ों अविभाज्य, सुक्ष्मतम कण होते हैं, जो रासाइनिक अभिक्रिया में तुस्रिजित होते हैं और ना ही उनका विनाश होता है। दिये गए तत्व के सभी परमाड़ों का द्रवेमान एवं रासाइनिक गुन धर्म समान होता है। और प्रकार निश्चित होते हैं। पर्माणूं पूरी दुनिया पर्माणूं से बनी है, हम उन्हें देख नहीं सकते हैं, लेकिन वे होते हैं, और स्थाई रूप से हम जो करते हैं, उसे प्रभावित करते हैं। पर्माणूं बहुत छोटे होते हैं, वे किसी भी वस्तू जिसकी हम कलपना या तुलना कर सकते हैं, उससे भी छोटे होते हैं। लाखो पर्माणूं को जब एक के उपर एक चट्टे के रूप में रखें, तो बड़ी कठनाई से कागस की एकशीट जितनी मोटी परद बन पाएगी। आधोनिक तकनीकों की सहायता से हम तत्वों की सत्वों के आवर्धित प्रतिबिम्बों को दिखा सकते हैं, जिन में उपस्थित परमाणूं स्पश्टे दिखाई देते हैं। विभिन तत्वों के परमाणूं के चिन्ह तसिद वेग्यानिक डाल्टन ने सर्वप्रत्थम तत्वों के लिए विशिष्ट अर्थ में प्रतीक का उप्योग किया था। किसी तत्व का प्रतीक उस तत्व की निश्चित मात्रा का प्रतिनिधित्व करता है अर्थात तत्व का एक परमाणूं। तत्व के नाम से एक दो अक्षरों को लेकर प्रतीक बनाने का सुझाओ, बहर जिलियस ने दिया था। इभिन तत्वों के परमाड़ों के चिन प्रतीक तत्व का एक भिन नाम होता है और उनके रासाइनिक प्रतीक अदुटिये होते हैं। कुछ तत्वों के प्रतीक उनके नामों के पहले या पहले और दूसरे अक्षर को जोड़ कर बनाए गए हैं। उधारण, आरगन यानि A-R, प्लोरिन यानि C-L, जिंक या जस्ता यानि Z-N इत्यादी। कुछ तत्वों के प्रतीक नीजे तालिका में दिये गए हैं। अणूं किसी भी तत्व या योगिक का सुक्ष्मतम कण होता है। यह सौतंत्र अस्तित्व रखता है। अणूं किसी तत्व या योगिक के सभी गणों को प्रदशित करते हैं। बहुत से तत्वों जैसे की आरगन, AR, हिलियम, HE, आदी के अणूं इन तत्वों के एक मात्र परमाणूं से निर्मित होते हैं। ऑक्सीजन के अणूं की चड़्चा करें, तो इसके अणूं में दो परमाणूं होते हैं। इसलिए इन्हें दूई पर्माणुक यानी O2 कहते हैं। अगर समाने रूप से दू के स्थान पर आक्सीजन के तीन पर्माणू एक अणू में चुड़ते हैं, तो हमें ओजोन ट्राप्थ होता है। तत्वों की पर्माणुकता पर्माणूं की संख्या को अड़ों की पर्माणूकता कहते हैं। आईए कुछ तत्वों की पर्माणूकता का अवलोकन तालिका में देख कर करें। योगिकों के अड़ों परमाणों किसी भी तत्व या योगिक के आधार भूत इकाई हैं एक अणूं का निर्माण दो या दो से अधिक परमाणों के मेल से होता है विभिन तत्वों के परमाणूं निश्चित अनुपात में मिलकर योगिकों के अणूं का निर्माण करते हैं उधारण, पानी, अमोनिया, कार्बन डायोकसाइड, हाइडोजन पैरोकसाइड इत्यादी. क्या आप जानते हैं, पदार्थ और द्रविमान सनक्षन की अवधारणा का व्यापक प्रयोग रसाइन शास्त्र, मेकेनिक्स और फ्लिूड डाइनमिक्स में होता है. इतिहास में देखें, तो अठारवी शताबदी के आखिर में, एंटाइन लवुजियर ने द्रविमान सनक्षन के सिध्धान्त की खोच की. इसमें रसाइन विद्या में विशेश महतपून बदलावों को आधोनिक प्राकृतिक रसाइन विग्यान में स्थापिक किया. स्टील लोहे से भी अधिक कठोर होता है, क्योंकि इसके परमाणूं कहीं ज्यादा सख्त रविदार जाली के रूप में एक दूसरे से जक्ड़े होते हैं. लकड़ी के जलने या अचानक उपचयन से समस्या हो सकती है, क्योंकि यह आउक्सीजन के साथ एक निश्चित तापमान के उपर तीवरिता से रसाइनिक प्रतिक्रिया करती है. चीनी और नमक पानी में घुल जाता है क्योंकि उनके अणूं यानि आयन ऐसी परस्थिती में खुद का विक्टन कर देते हैं. साराश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं। रसाइनिक अभिक्रिया के दोरान अभिकारकों और उत्पादों के द्रवेमानों का योग आपरिवर्दिनिये होता है। यह द्रवेमान के सनक्षन का नियम कहलाता है। एक शुद्ध रसाइनिक योगिक में तत्व हमेशा द्रवेमान के निश्चित अनुपात में विद्दिमान होते हैं। यह निश्चित अनुपात का नियम कहलाता है। एक अणू किसी तत्व का वो सुक्षमतं कण होता है जो सोतंत्र रह सकता है। और अपने सभी रासाइनिक गुणों को बनाए रखता है। अनु किसी तत्व अत्वा योगिक का वो सुक्षमतं कण होता है जो सामाने दशाओं में सोतंत्र रह सकता है। और रखता है। झाल झाल